उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती उत्तर कुंजी विवाद, सुप्रीम कोर्ट का defect सरकार कब हटाएगी, गर्मी की छुट्टी कब से है, हमारी सुनवाई कब होगी, क्या हमारी याचिका इस एक्सेप्ट होगी या नहीं होगी। इन कुछ बहुत ही हाईलाइटेड प्रश्नों के साथ, उनके उत्तरों के साथ मैं आप सभी साथियों के बीच में उपस्थित हूँ। स्वागत करता हूँ आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल में। दिन भर की खबरें हम हमेशा आपके बीच में रखते रहते हैं, चलाते रहते हैं। तो मैं आपसे इतनी तो उम्मीद कर ही सकता हूं कि अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं या आज आप तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करिएगा ताकि आपको अपडेट मैं हमेशा देता रहूं। और ये प्लेटफॉर्म जो हमने बेरोजगारों को एकजुट करके बनाया है, ये प्लेटफॉर्म थोड़ा और बड़ा हो और आपकी आवाज़ थोड़ी और दूर तक जा सके। क्रम से चर्चा करते हैं। सबसे पहली चीज़ defect को लेकर के देखिए, जो defect होते हैं उसका हटाने का जो नज़रिया होता है वो स-, जिसकी याचिका होती है उसको पूरा फुल पावर होता है। जैसे सरकार की याचिका है, उसमें सरकार के द्वारा जो भी कमियां हैं उसकी वजह से defect आया है, अगर उन कमियों को वो दूर कर लें तो defect हट जाएगा। और कब ये दूर करेंगे ये भी उस पर डिपेंड करता है जिसने याचिका डाली है। तो ये सरकार पे डिपेंड करता है। सरकार को जब लगेगा कि मैं सुनवाई कराऊंगा तो वो defect हटाएंगे और केस लिस्टेड होगा। अब दूसरे पॉइंट पे आते हैं। कुछ साथी ये कह रहे थे क्या हमारे पास कोई ऑप्शन नहीं है defect हटने का? एक ऑप्शन है, दिन भर दौड़ा जाए पीछे पीछे और रिक्वेस्ट करा जाए, फिर भी अगर उनका मूड होगा तभी वो defect हटाएंगे, तभी हियरिंग होगी। ये सवाल है जिसके लिए आपको पता है प्रसून भाई, राम भाई, रोहित भाई लगे हैं कि सरकार जो है या सुनवाई कराना चाहती है तो तत्काल कराए। अब बात करते हैं कोर्ट में गर्मियों की छुट्टी कब से होगी। हर बार नोटिस आती है, पंद्रह मई या बीस मई से स्टार्टअप होती है। अभी नोटिस नहीं आई है छुट्टियों को लेकर के, कैलेंडर जारी है तो कैलेंडरों को नहीं मैं मानता। जब नोटिस आ जाएगी परफेक्ट तो, तो नोटिस पे हम जो है आपसे वार्ता कर लेंगे। अब बात कुछ साथी ये कह रहे थे कि आपकी जो याचिकाएं चार पड़ी हैं आप उन पे हियरिंग करा लो। तो मेरी बात को बहुत माइनर से समझिएगा, एकदम बारीकी से। हमारी याचिका क्या है, तीन से चार नंबरों के लिए हम लड़ रहे हैं और भी जो प्रश्न है, और हम लड़ किससे रहे हैं, माननीय सरकार से, उनके सामने हम अपनी बात रख रहे हैं। और सरकार भी सुप्रीम कोर्ट क्यों आई है, एक नंबर से जो पास साथी हैं उनको नौकरी नहीं देना है इसलिए। तो कहीं ना कहीं घुमा के मामला सिमिलर है। अगर हम अपनी पहली हियरिंग कराते हैं तो सरकार को नोटिस होगा, एक एक्स्ट्रा हियरिंग की लोड आपके ऊपर पड़ेगी, पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी? और सुप्रीम कोर्ट की लड़ाई में आपको कम से कम दस से बारह लाख रुपए इकट्ठा करने हैं। और आप लड़ कितने साल से रहे हो? पिछले ढाई साल से लड़ रहे हो। हमारे पास अब बचा क्या है? कुछ नहीं, जो था सब हमने लगा दिया है। तो हमें लगता है ये बात आपके समझ में आई होगी। अगर सरकार की याचिका लगे, साथ में आपकी याचिका लगे, तो सोचो कितना मजा आएगा। क्यों मजा आएगा? क्योंकि आप चाहते हैं माननीय सर्वोच्च न्यायालय में अपनी याचिका को स्टैंड करवाना। सरकार क्या चाहती है? अपनी याचिका को स्टैंड कराना। वो भी चाहते हैं कि उत्तर कुंजी स्टैंड होगा, हम एक नंबर नहीं देंगे और उस पर बहस होगी। आप क्या चाहते हैं? आप भी चाहते हैं कि याचिका स्टैंड हो और तीन से चार नंबरों पे बहस हो और भी साथियों का भला हो। तो हमको लगता है अब आपको हमारी बात समझ में आ गई कि हम मतलब किस तरह से काम किया जाए जो बेहतर होगी। तो आम आदमी समझ सकता है, कोई भी सिंपल इंसान होगा, थोड़ा सा दिमाग लगाए तो समझ जाएगा। लेकिन मुझे लगता है अब आपको समझ आया होगा। अब बात करते हैं, क्या हमारी याचिका एक्सेप्ट होगी? खैर ये तो भविष्य के गर्त में है, ये तो मुझे भी नहीं पता, माननीय सरकार को भी नहीं पता और किसी को भी नहीं पता कि क्या याचिका स्टैंड होगी कि नहीं होगी, एक्सेप्ट होगी कि नहीं होगी। लेकिन हमारा दिल तैयारियां पे भरोसा है कि एक्सेप्ट करवाएंगे, बहस भी करवाएंगे और महादेव ने चाहा तो जीत भी हासिल करेंगे। तो आशा करते हैं बहुत कम शब्दों में मैंने अपने आपके सवालों के जवाब दिए हैं। अगर आपके मन में फिर भी कोई डाउट्स हो तो आप अपने डाउट रख सकते हो। हमने गर्मियों की छुट्टियों के बारे में बता दिया, हमने defect के बारे में बता दिया, हमारी याचिका क्यों नहीं लग पा रही है, क्यों नहीं लग रही है, इसके बारे में भी मैंने आपसे जानकारी दी, आपको बता दिया है, और एक्सेप्ट होने के बारे में भी मैंने आपको अपडेट कर दिया है। उम्मीद करता हूँ आप संतुष्ट होंगे वीडियो से। और एक साथी घनश्याम वर्मा की याचिका को लेकर के थोड़ा सा परेशान है, तो उनको भी मैं जवाब देता चलूँ कि उनके लिए अप्लीकेशन पढ़ रहे हैं बार बार, कम से कम पाँच से सात अप्लीकेशंस पढ़ चुके हैं। एक अप्लीकेशन में कम से कम सात आठ हज़ार रुपये खर्च होते हैं। हम कोशिश पूरी कर रहे हैं कि ऑर्डर जो है वो फॉलो हो जाए और उम्मीद है ऑर्डर फॉलो होगा उस पर पूरी कंफर्म। आप उसके लिए निश्चिंत रहें। जैसे और याचिकाओं पे फॉलो हुआ है तो उस पर भी फॉलो होगा। सिर्फ सवाल पच्चीस आठ दो हज़ार इक्कीस के बाद जो बने थे उन्हीं के साथ था, उन्हीं पे ऑर्डर नहीं फॉलो हो रहा था। उसके पहले की समस्त याचिकाओं पे ऑर्डर फॉलो होना है और सेम एक नंबर का लाभ जो डबल बेंच का मिला है वो सब पे मिलेगा। उसके लिए कतई घबराएं नहीं आप सभी। और आप लोग इस छोटी-छोटी बातों को लेकर के घबराएंगे तो फिर मज़ा नहीं आएगा, ठीक है। तो मिलूंगा एक नए वीडियो में एक नए वार्ता के साथ, और तब तक के लिए आप सभी साथियों का बहुत-बहुत धन्यवाद।